दोस्तो एक्सपेरिमेंट से लेकर युद थक दुनिया के बहुत सारे मेजर इवेंट ऐसे हैं जो की गलती से हुए हैं इनमें डिसकवरीज भी शामिल है आज बात करेंगे ऐसी 10 डिसकवरीज की जो की गलती से हुई थी लेकिन उन्होंने पूरी दुनिया को हैरान करके रख चाहोगा यह तकरीबन 33 साल पुरानी एक ममी थी जिसमें हड्डियां भी मौजूद थी इस ममी के आसपास बहुत सारे हीरे जवाहरात भी रखे हुए थे गलती से हुई यह डिसकवरी बहुत खास थी क्योंकि आकेलोजिस के मुताबिक यह किसी नकारे गए फैरोहा की ममी ह हो सकती है क्योंकि यह ममी तूटी हुई थी और इसके आसपास बहुत सारे जानवरों की हड्डिया भी मौजूद थी आकेलोजिस इस बात का पता लगाने की कोशिश कर रहे हैं कि आखिर क्या यह सच में कोई पैरोहा थे या नहीं हलाकि यह तो पक्के तोर पर कहा जा सकता है कि यह राज घराने से संबंदित था नमबर नौ वाली मैमत बोन्स क्या हो अगर आपको पता चले कि आपके घर के आंगन में एक बड़े हाथी की हड्डिया रखी हुई है और यह हाथी और कोई नहीं बलकि मैमत है जेम्स ब्रिस्टल नाम का एक किसान अपने खेत में ड मैमत कितना पुराना है लेकिन आकेलोजिस्स ने एक रफ रिंज बता दी है कि यह मैमत कम से कम 12,000 से 15,000 साल पुराना तो है ही यह भी पता चला है कि यह मैमत जब मरा तब यह कुल 40 साल का था जिस किसान के खेत पर यह मिला उससे लगा कि शायद यह डाइनसौर हो लेकिन य एक वाली मैमत था यह कितना बड़ा था इसका अंदाजा केवल इस बात से लगा यह कि इसकी मिलने वाली सबसे पहली हड़ी 2.4 मीटर की थी साल 1653 में एक व्यक्ती बेलजियम में जमीन के 2.4 मीटर नीचे खुदाई के दौरान उसे अचानक से बहुत सारा खजाना मिला जिसके अंदर 100 सोने के सिक्के, 200 चांदी के सिक्के, एक शांदार तलवार और 300 सोने की मदु मक्या मिली साथ में इस खजाने में 2 कंकाल भी मौजूद थे, बाद में इस खजाने को लुईस सोला को दे दिया गया, लुईस सोला द्वारा इसे चिल्डरिक का मक्बरा नाम दिया गया हलाखि उसे इसके अंदर मिला सामान कुछ خاص पसंद नहीं आया इसलिए उसने ये सामान अपने ख़जाने में नहीं रखा बाद में सारा सामान गाइब होता चला गया उन मदुमक् religions के बारे में भी कुछ पता नहीं चला उन में से कुछ निपोलियन बोनापाट को मिली भी लेकिन बाद में उसके पास से भी वक्ष हो गई आज की तारीख में ये सारा सामा अन ला पता है वैसे तो लगबग हर ममी अपने आप में एक रहसे है क्योंकि उन्हें कब और किसने बनाया था हम नहीं जानते लेकिन कुछ ममी बहुत ज्यादा रहसे मही होती है जैसे मिंग सामराज्जे की मिली ये ममी जिसने कई सारे सवालों के दर्वाजे खुल दिये थे हुआ ये कि 2011 में लोकल सड़क को बढ़ाया जा रहा था और उसी दोरान एक ममी मिली जो कि मिंग सामराज्जे की हाई रैंक महिला की ममी थी वो रोड के अंदर तकरीबन एक दशमलव आठ मीटर दबी होई थी जब इस ममी को ढूंडा गया तब पहले लगा कि ये हाल में दफनाई गई कोई लाश है क्योंकि ये ममी बिलकुल भी खराब नहीं हुई थी हाला कि बाद में ये पता चला कि इस ममी के आसपा से काले रंग का लिक्विट था इसी लिक्विट के कारण ये ममी खराब नहीं हुई थी कपडों से ममी को देखकर ये कहा जा सकता था कि ये मिंग सामराज्य में किसी बड़े पद पर थी लेकिन ये कौन थी आज भी रहसे है इसराइल में साल 1986 में दो मच्छुआरों को समुद्र के किनारे पानी सूखने के कारण एक नाव मिली पहले उन्हें देखकर ये लगा कि ये नाव मौडन है लेकिन वो ये नहीं जानते थे कि ये नाव लगभग 2000 साल पुरानी है दस अलग तरह की लकडियों से बनी ये नाव तकरीबन 40 से 50 एडी में बनाई गई थी इस नाव का स्ट्रक्चर बहुत ज्यादा उस नाव से मिलता है जिसका जिक्र बाइबल में किया गया है हाला कि ये थाबित नहीं हो सका है लेकिन अब बहुत से लोग यहीं मानते हैं कि ये नाव जीजस के द्वारा प्रयोग की गई थी इस नाव को दे जीजस बोर्ट नाम दिया गया और ये ये येगिल एउन म्यूजियम में रख दी गई है कीचर में फसी इस नाव को 12 दिन का समय लग गया था और अब इस बारे में रिसर्च की जाएगी कि आखर ये नाव सच में जीजस के द्वारा प्रयोग की गई थी या नहीं यूनाइटिड किंगलम के वल्शेयर में एक किसान जमीन से मिट्टी हटा रहा था ताकि केबल को फेला सके और तभी उसे कुछ ऐसा दिखा कि उसने तुरंट आकेलोजिकल डिपार्टमेंट में फोन किया आकेलोजिकल डिपार्टमेंट ने जब खुदाई की तब ये पता चला कि जिस जगह पर किसान का घर था यहीं पर एक रोमन विला हुआ करता था जो की तकरीबन एक सो चालिस एडी में बनाया गया था यानि की दो हजार साल पुराना था तीन मंजिल इस इमारत में और भी बहुत सारी चीज़े आकेलोजिकल डिपार्टमेंट को मिली जिसमें की अलग-अलग धातूँ से बने सिके और जेवर भी शामिल थे इसमें एक कमरा ऐसा भी बना हुआ था जिसमें कूडा रखा हुआ था हालाकि उस समय का कूडा आज के समय के लिए एंटीक है आकेलोजिस्ट के अनुसार ये विला किसी गवर्नर को एलोट किया गया होगा या हो सकता है शासक के रिष्टेदार इसमें रहते हूँ सर्डिका एक ऐसा शहर है जहां पर बहुत सारे दबे हुए स्ट्रक्चर मौजूद हैं बलकि कहा जाता है कि पूरा शहर ही दबे हुए स्ट्रक्चर पर बनाया गया है थेरकियन ट्राइब्स पर जो भी राज करता था वो सर्डिका के जरिये करता था पहले यहां पर अलेक्जेंडर दग्रेट का शासन भी आया और उसके बाद रोमन्स का भी यह सब तब पता चल पाया जब हाल ही में शहर के अंदर मेट्रो लाइन को बिचाया जा रहा था मेट्रो लाइन को बिचाने के दौरान यहां अलग-अलग स्ट्रक्चर मिले जिन में 600 साल का अंतर था इन स्ट्रक्चर से केवल ये स्ट्रक्चर ही नहीं बलकि और भी बहुत सारे अंटीक भी तलाशे गए आज के समय में इन अंटीक को बुलगारिया के सरकार ने मेट्रो स्टेशन में ही रखवा दिया है ताकि आम लोग भी इसे देख सकें इडिनबर्ग वाल्ट्स को युनाइटिड किंग्डम की सबसे ज्यादा हॉंटेड जगह माना जाता है ये वाल्ट्स कई सारे चेंबर्स का समू है जिसे 19 अलग-अलग आर्किटेक्स ने मिलकर बनाया था पहले के समय में जब इसे बनाया गया था तब ये पानी से भरे हुए थे बाद में जब 17 अताबदी में पानी खाली हुआ तो यहाँ लोगों को मारा जाने लगा क्राइम होने लगे लोगों को मार कर यहां से मेडिकल कॉलिज में बेच दिया जाता था हाला कि जब ये सब हो रहा था तो इसे रोकने के लिए इन चेम्बर्स में पत्थर भर दिये गए आज के समय में ये चेम्बर खोल दिये गए हैं इन्हें टूरिस्ट स्पॉर्ट बना दिया गया है और कोई भी आकर यहां पर विजट कर सकता है हाला कि आज भी यहां आने वाले लोग ये बताते हैं कि यहां कहीं से भी बच्चों के रोने की आवाजे और महिलाओं के गाने की आवाजे आती रहती हैं इन अफ़ाओं के कारण डर के मारे यहां टूरिस्ट कम ही आते हैं और जो भी आते हैं इन शांदार धंग से बनाई गए चेमबर को देख कर हैरान रह जाते हैं पिछले पॉइंट में हमने डरावने चेमबर की बात की अब हॉंटेड लेवल को नेक्स लेवल पर ले जाते हुए बात करते हैं हड्डियों वाली गुफा की साल 1757 में खुदाई कर रहे लोग अचानक से एक गुफा में पहुँच गए इस गुफा में उस समय ढूंडा गया लेकिन कुछ भी नहीं मिल पाया बाद में 1824 में इसे गवर्मेंट द्वारा पैसा कमाने के लिए टूरे स्पॉट बना दिया गया उस जगह पर ढूंडी गई दोनों गुफाओं को जोडने के लिए सरकार ने सोचा कि एक और गुफा बना दी जाए और इसे बनाते वक्त उन्हें एक और गुफा मिली जो कि थी दबैनवल बोन केव बोन केव इसलिये क्योंकि यहां पर लगभग हर जानवर की हड्या मौजूद थी चाहे वो भालू हो या हिरन या कोई और जानवर यह हड्या तकरीबन 80,000 से 50,000 साल पुरानी थी यहां दुनिया की सबसे ज्यादा हैरान करने वाली खोजों में से एक था क्योंकि यह हड्या यहां पर कलेक्ट करने के लिए रखी गई थी यहां की अजीब फॉर्मिशन देखकर कोई भी इनसान बुरी तरह डर सकता है यहां पर एक सकल भी पाया गया था जिसके बगल में सोने का खंजर रखा गया था यह सब रहसे को बढ़ाते जा रहे हैं लेकिन इस घुफा का रहसे आज तक सुलज नहीं पाया है साल 1963 तुर्की के कापडोशिया में रहने वाले एक इनसान ने सोचा कि क्यों न अपने घर में रेनुवेशन की जाए उसने इसी परपस से घर की दिवार को तोड़ दिया और उसके बाद जो उसे मिला उसे अब तक की सबसे बड़ी आकेलोजिकल डिसकवरी कहा जा सकता है इस दिवार के पीछे एक गुफा थी जो की डेरिंग कुयू नाम के अंडरग्राउंड शेहर में जाकर मिल रही थी इस शेहर को जब आकेलोजिस्ट ने देखा तब वो हैरान रह गए ये शेहर तकरीबन 20,000 लोगों के लिए बनाय गया था इसमें स्कूल थे, चर्च थे और लगभग हर तरह की फैसिलेटी मौजू थी जमीन के 60 मीटर नीचे बना ये शेहर 780 से 1100 AD के बीच बना था इस शेहर को इसलिए बनाय गया था ताकि अगर कोई अटाक होता है तो उससे सिविलियन्स को बचाया जा सके इसमें पहाडों से रास्ते निकले हुए थे, 1923 तक ये शेहर आक्टिव हुआ करता था लेकिन जब क्रिश्चियन्स को इस शेहर से निकाला गया और वो ग्रीज चले गए तब ये शेहर बंद हो गया विडियो देखने के लिए धन्यवाद